मैं Jagannath Kushwaha वाराणसी से। मैं आज मानिकपुर गांव में ब्लॉक बरहनी जिला चंदौली और प्रदेश उत्तर प्रदेश में मैं एक ऐसे प्रगतिशील किसान के पास आया हूँ जो उत्तर प्रदेश और बिहार के बॉर्डर पर हैं, एकदम ठीक बॉर्डर पर हैं और बगल में कर्मनाशा नदी है, इसके बाद बिहार है और जहां हम खड़े हैं ये हम उत्तर प्रदेश के बॉर्डर पर खड़े हैं, मैंने बिहार उत्तर प्रदेश का ये बॉर्डर है। हम ऐसे एक प्रगतिशील किसान के पास आए हुए हैं जिन्होंने कि पूरे अभी पूर्वांचल में एकमात्र व्यक्ति ऐसे हैं जिन्होंने कि देखिए ये स्ट्राबेरी की खेती आपको हम दिखा रहे हैं और फिर इनसे भी हम बातचीत आपकी कराएंगे। लेकिन ये पहले किसान हैं जो इन्होंने चंदौली ज़िले में स्ट्राबेरी की खेती की है। ये देखिए स्ट्राबेरी की खेती इस तपते धूप में आप देख रहे हैं, पानी लगा हुआ है एकदम और ये पूरा पानी से पूरा लगा हुआ है। पानी आप देख रहे हैं एकदम नज़दीक से, मैं आपको नज़दीक से दिखा रहा हूँ कि देखिए स्ट्राबेरी की ये ये फल लगे हुए हैं, हैं और आप देख रहे हैं एकदम एकदम आप फल देखिए, चारों तरफ आप फल लगे हुए हैं और ये मल्चिंग की हुई है। देखिए इसमें कोई घास वास भी नहीं है और बीच में पानी है, नमी इतनी मेंटेन है। और इस समय आज का जो समय है, आज का जो दिन है, वो दिन है आज का ये आ, मैं आज चौ तेरह तारीख है, तेरह तारीख को मैं यहाँ यहाँ पर ये ये आपको वीडियो बनाकर बना रहा हूँ। और ये देखिए इतना बढ़िया खेती पूरे पूर्वांचल में अभी कोई व्यक्ति ऐसा नहीं है जो इस तरह का स्ट्रॉबेरी की खेती कर रहा हो। मैं उस किसान से भी आपकी भेंट कराऊंगा। आगे भी कुछ इन्होंने लगाया है मल्चिंग करके पौधा और उसके बारे में भी सब हम जिज्ञासा लेंगे। लेकिन एक एक अलग तरह का प्रयास कि इस समय के धूप में जबकि कि इतना टेम्परेचर हाई है, हाई टेम्परेचर में आपको स्ट्रॉबेरी की खेती आपको कम ही देखने को मिलेगा। लेकिन आ, अभी तक मैंने पहला ये काम देखा कि कि इतने हाई टेम्परेचर में स्ट्रॉबेरी की खेती इतनी सफलतम तरीके से देखी जा रही है। और आप अपने तरीके से देखिए। मैं उस किसान के पास आपको ले चल रहा हूँ और जो जिनका नाम है आ, आ, अनिल कुमार मौर्य। और और अनिल कुमार मौर्य से मैं अभी भेंट करा रहा हूँ।
आइए बाहर आइए।
अभी तब तक देखिए आप ये ये स्ट्रॉबेरी आपके सामने है, अभी तुड़ाई करके या ये यहाँ पर हाँ, और इस ज़िले के ये एसडीएम साहब भी ये बैठे हुए हैं।
एसडीएम साहब भी अपने यहाँ लगाए हुए हैं।
और जी आपका परिचय?
मेरा नाम प्रदीप कुमार है, मैं एसडीएम पंडित दीनदयाल उपाध्याय नगर।
जी, इनका नाम प्रदीप कुमार है और ये चंदौली ज़िले के एसडीएम हैं। ये इनकी आधुनिक खेती को देखने के लिए, इसका परीक्षण करने के लिए ये सरकार की तरफ से भी यहाँ आए हुए हैं। और अनिल कुमार जी कहाँ हैं?
अनिल जी,
हाँ।
अरे यार कब आइएगा? ये लाइव चल रहा है।
आ जाइए आ जाइए।
मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, ये इस ये हमारी बहनें हैं, बैठी हैं, अपना खाना ना खा रही हैं और ये स्ट्रॉबेरी क्या कर रहे हैं, देखिए अनिल कुमार मौर्य जी, अभी अपना परिचय दीजिए।
मैं अनिल कुमार मौर्य ग्राम फिरोजपुर चकिया चंदौली से बिलोंग करता हूँ।
हम्म।
यहाँ मानिकपुर गांव है, यहाँ पर लीज पर लेकर मैं खेती बाड़ी का काम कर रहा हूँ।
अच्छा, ये ज़मीन आपकी नहीं है, ली- लीज पर लिया हुआ है कि अरे वाह, कितना कितना सालाना देते हैं?
नहीं नहीं नहीं, ये सब लीज पर ली गई है ज़मीन। इसका सर एक लाख सालाना दिया जाता है।
एक लाख रुपया सालाना एक एकड़ पे या बीघा पर?
नहीं नहीं, ये है दरअसल पाँच एकड़ है।
पाँच एकड़ का आप कितना देते हैं?
एक लाख।
पाँच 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 एकड़ का एक लाख रुपया देते हैं आप।
हम्म हम्म हम्म।
अच्छा, ये एक लाख रुपया माने पाँच लाख रुपए में एक ए, पाँच एकड़ ज़मीन ले करके आप ये लीज पर खेती कर रहे हैं।
हम्म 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 हम्म।
ये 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 इधर क्या लगाए हैं?
इधर वाटरमेलन है सर, वाटरमेलन मस्कमेलन।
ये देखिए, अभी अभी कहीं आपको वाटर मिलन नहीं दिखाई पड़ेगा। ये इजरायली तर्ज पर और इजरायली बीज से ये देखिए, ये वाटर मिलन का भी इन्होंने अपना ये प्रदर्शन कर रखा है और ये ज़्यादा नहीं, पंद्रह दिन के बाद ये ग्रोथ ले लेगा और पंद्रह दिन के बाद इस, इसमें भी फल आना शुरू हो जाएंगे। अ, अनिल जी, आप कहाँ गए?
उधर ही है।
हम अनिल जी के पास आपको लेकर के चल रहे हैं। ये ये सब ड्रम में क्या है? पानी है। बहुत अच्छा। अनिल जी कहाँ गए? अनिल जी आप बताइए, इस समय क्या क्या आपका उत्पादन हो रहा है?
अनिल जी बताइए। बताइए बताइए। मेरा अभी टमाटर और स्ट्रॉबेरी, शिमला मिर्च, ये सब अभी उत्पादन हो रहा है।
हाँ।
अब बाकी का उत्पादन अभी एक से डेढ़ महीने बाद होगा।
हाँ। हाँ हाँ
अप्रैल फर्स्ट में आएगा वाटरमेलन, मस्कमेलन, कुकुम्बर और करेला।
हाँ। आज इनके फार्म हाउस पर हैं वह राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो पत्रकार हैं हमारे विजय विनीत जी जी यहाँ बैठे हुए हैं, ये भी अवलोकन करने के लिए इनके साथ आए हैं। इनके साथ पूरी टीम आई हुई है। हाँ, आदरणीय विनीत जी, हमको बताइए आपके यहाँ आने का कारण।
देखिए अनिल जी इस क्षेत्र के बहुत प्रगतिशील किसान हैं और उन ये प्रयोगवादी किसान हैं और किसान ही नहीं किसान वैज्ञानिक कह सकते हैं इनको। और इन्होंने हमेशा प्रयोग किया है, नया प्रयोग किया है और किसानों के बीच एक अलग जगाई है नए ढंग की और एक कह लीजिए कि एक मुहिम जो इजराइल टेक्नोलॉजी है इसको इन्होंने अडॉप्ट किया और अपनी ज़मीन खुद बनाई और इन्होंने लीज पर ज़मीन ली और खेती करना जो शुरू किया है वो एक मील का पत्थर साबित हो रहा है। और।
बहुत अच्छा। देखिए ये कितना प्रेरणा सत बात क्या कही कि जिसके पास ज़मीन नहीं है उन्होंने ज़मीन लीज पर लेकर के ये खेती कर रहे हैं। और इनके साथ यहाँ पर आज मैं जब यहाँ पर आया हूँ तो मैं ये भी देख रहा हूँ कई चैनलों के लोग भी यहाँ पर आए हुए हैं। देखिए जमील भाई भी यहाँ पर बैठे हुए हैं। आप ज़रा हमको परिचय बताएं और परिचय देते हुए हमारे आ, किसान भाइयों को बताएं कुछ किस चैनल से हैं।
जी जी मेरा नाम जमील अहमद है मैं global Bharat bureau chief Varanasi.
हम्म।
आज सैयद राजा के उस पावन धरती पर आए हैं जहां पर किसान अपने एक नए पौधे के रूप में एक नए टेक्नोलॉजी के तौर पर इस्तेमाल करके एक अच्छे कृषि के माध्यम से एक अलग पहचान बनाए। ये चंदौली तो वैसे अमूमन किसानों का ही क्षेत्र रहा है, धान का कटोरा भी कहा जाता है, लेकिन जिस तरीके से लगातार ये आधुनिक खेती की जा रही है, निश्चित तौर पर ये आने वाले समय में लोगों के लिए एक नई सीख है और हमें लगता है कि आधुनिक खेती की तरफ लोगों को तेज़ी से बढ़ना चाहिए।
एक और चैनल के व्यक्ति भी यहाँ बैठे हुए हैं हमारे मानिक भाई। मानिक जी अपना पूरा
मुकेश।
जी मुकेश मुकेश मौर्य।
परिचय देते हुए। जी मुकेश मौर्य अच्छा अच्छा।
जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि चंदौली जनपद जो है धान का कटोरा के नाम से जो है प्रसिद्ध है, धान उगाया जाता है। लेकिन अनिल जी ने जो है धान के कटोरे में सब्जी को जो है लहला दिया और यहाँ के जो किसान हैं इनको जो है एक अनिल जी को जो है किसान अच्छे किसान जो है मान करके और सब्जी की खेती कर रहे हैं।
उद्यान विभाग से हैं इनसे भी
ये बहुत अच्छा बहुत अच्छी आपका आपका विचार बहुत अच्छा आया। एसडीएम साहब आप हमको बताएं आपके यहाँ आने का कारण बताएं। ये ज़िले के एसडीएम हैं चंदौली ज़िले के।
हम चूँकि जी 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 नमस्कार। मेरा नाम प्रदीप कुमार है। चूँकि आप देख ही रहे हैं मैं ऐसी जगह पे हूँ जहाँ पे अनिल कुमार जी अपने नए तकनीक से आधुनिक कृषि कार्य कर रहे हैं। इन्होंने पूरे ज़िले ज़िले को ही एक प्रेरणा प्रेरणा स्रोत के रूप में इनको माना जाता है। ये अपने अभी आप जानते हैं कि ये प्रयोग करने से नहीं डरते हैं। इनको मैंने देखा है कि ये पौधे की बीमारियों के संबंध में इनको अच्छी जानकारी है। ज़रा से भी अगर कोई पौधे किसी फल किसी इसमें कोई दिक्कत होती है तो हम इनसे संपर्क करते हैं अपने घर में अपने किचन गार्डनिंग में भी इनकी हेल्प लेते हैं। और किचन गार्डनिंग का इतना अच्छा असर रहा कि मुझे छः महीने हरी सब्ज़ियाँ तो बिल्कुल नहीं खरीदनी होती है।
बहुत अच्छा बहुत अच्छा आपके विचार आए। और आ, हम देशवासियों से और किसान भाइयों से ये अपील करेंगे कि अनिल मौर्य जिस तरह से खेती कर रहे हैं और एडवांस ही नहीं विपरीत परिस्थितियों में जाकर जिस तरह से खेती कर रहे हैं, ज़मीन नहीं है तो लीज पर लिया है, जो खेती जाड़े में हो सकती है उसको आपको हमने दिखाया स्ट्रॉबेरी में कैसे इन्होंने पानी भर करके और किस तरह से गर्मी में भी स्ट्रॉबेरी पैदा कर रहे हैं। आपको भी इसका अनुकरण करना चाहिए। इन्हीं बातों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।